हेलो, नमस्कार आल, मैं रिशब जैन, बीना मार्विन इंडिस्ट्रीस से, आपने मेरा लास्ट वीडियो जरूर देखा होगा, जो की अलबेटा ब्राउन से रिलेटेड था, जो एक आठ थप्यो का लोड था, उसमें से लगबग थप्या सॉल्ड हो चुकी है, आज का ये व तो चलिए, मैं इसकी जानकरी भी आपको दे देता हूँ, ये भी आपको एक बार दिखा देता हूँ, तो हम आगए इस अलबेटा वाइट इन ब्राउन के लोड के पास, आपको मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये है वो अलबेटा वाइट इन ब्राउन का लोड, जो कि तीन थपियों का लोट है, इन तीनों थपियों में लगबग 25 स्क्वेर फिट माल है, अब इन तीनों का कलर देख सकते हैं, कम्प्डीट ब्राउन नहीं है, वाइट में ब्राउन है, ब्लैक लाइन का माल है, कुिस्टल एकडमभारिक है, तीनों थपिया 100% fresh है, ब्वाइब है देखिए यह थपी लगबग 143 की धटकी है जिसका size करीबन 48-486 के 50 पीस है आपको इसका size दिखा देता हूँ मैं हर थपिये 2 पीस पोलिश के हुए है बार वाइब है यह देखिए इसका size हर थपिये 2 परफिस पॉलिश किया हुए यह पॉलिश कीस का और तेनों थपिया वे उनका साइज उपर लिखा हुआ है और कितने कितने पीस यह सबी पर लिखे हुए है सभी पर लखे हुए ये एक रिबान 25Bon00 बॉर्ट है कुन्ति यह दिÓ deg, स्क्वार्फिट का लोट है इसका साइज आपजेक सकते हैं उपर साइज इन्चेस में लिखा हुआ है और जो मैजर्मेंट होगा वो स्क्वार्फिट में होगा अलबेटा वाइट इन ब्राउन यह ज्यादा महंगा लोट नहीं है यह एफड़िबल है हर आदमी इसको एफड़ कर सकता है काफी एलिगेंट लुक में है बहुत प्यारा लोट है लगने के बाद बहुत सुन्दर लगता है कोई शिकायत नहीं है 100% फ्रेश है एक दम फाइन पर दिखा दिता हूँ आपको comparison करने में easy रहेगा यह जो ब्राउन आप सामने देख रहे है जो नीचे लगा हुआ है राइजर में यह डूंगरी ब्राउन है और वो जो वाइट में दिखाया तो अलबेटा ब्राउन है डूंगरी ब्राउन दिखे कंप्लीट ब्राउन आत इन दौनों में फर्क कि ही है कि वह जो अलवेटा-ब्राउन था उसमें फीगर उसका ब्राउन में था और यह गा है जो इस manikle में फीगर इसका white background gwेक ख sahए स्सेलाइब को आपको मैं इसका क्षिगर दिखा देता हूँ कि यह लगने के बाद कैसा लगता एप तीनों थप्यों का मैं आपको फिगर दिखा देता हूँ, फ्लॉरिंग बना कर पूरा, कि लगने के बाद ये लगेगा कैसा आपके ये फर्स्ट वाली स्लेप का फिगर है, जो कि 14 स्क्वार फिट वाली स्लेप थी, उसका ये फिगर है, और उसी का ये फ्लॉरिंग देखिए, ये उसी का फ्लॉरिंग है, ये बीच वाली स्लेप का फिगर है, जो कि तीन थप्यों के बीच में थी, जो 45 स्क्वार फिट होती है उसी का ये flooring है ये last roll slab का figure है जो कि शाधे 600 square feet वाज़ी slab है उसी का ये flooring है तो आपने इन तीनो थप्पियों का flooring का figure देख लिए होगा I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये लगने के बाद कैसा लगने वाला है अब मैं अपने ड्यूटी निभा कर आपको एकदम नस्दिक से इसको दिखा देता हूँ इसका crystal आपको समझ में आ जाएगा ये देखिए एकदम बारिक crystal है पॉलिश देखिए इसका अगर आपको पॉलिश वीडियो में आपको दिख रहा है बहुत खुब सूरत material है इन किसी भी थपी का आगे का जो दोपीश है वो आगे के नहीं है वो बीच के निकाल कर दोपीश आगे के लगाए जाता है ताकि बीच का position आपको पता लग जाए कि थपी के जहांके दोपीश है उसके बाद का position क्या है फ्रेश है या नहीं है तो आगे के दोपीस आपको साफ दिख रहे है एकडम मैं आपको बता देता हूँ कि ये दोपीस कहा के है ये दोपीस यहां के है इस जगह के बाद इन दोपीस के यहां के दोपीस के बाद आपको थप्पी का पूरा पोजिशन पता लग जाएगा कि इन दोपीज के बाद थपी का पोजिशन क्या है तो आगे के दोपीज एकदम फ्रेश है इसका मतलब थपी यहां के बाद पूरी फ्रेश है यहां तक तो फ्रेश है इसके बाद भी पूरी फ्रेश है इन दोपीज से इनका पता लग जाता है इसलिए डोपिस आगे के निकाल कर यहां लगाए जाते है आपका जो भी रिक्वार्मेंट है आप मुझे कमेंट में या फिर मेरे मॉबाइल नंबर पर कॉल करके मुझे बता सकते हैं आप एक बार बीना मारबल इंडिस्ट्री इस पर भी विजिट कर सकते हैं आप मैं एड् बांबल पर का कि बांबल इंड ए आप लगाए बांबल इजिए